नमस्कार दोस्तों आप सिखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं एक खुब्सुरत सा लेडिस बुट लाए हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत चल्दी बनके त्यार होता है तो चलिए फ्रेंट्स हम बुट बनाते हैं इसे बनाने के लिए मैंने सलाई में 22 फंदे डाले हैं और 25 उल्टे धारियां बनाई है यानि दोनों तरफ से सीधा सीधा बुना है जिससे ये 25 उल्टे फंदों की धारियां गई हैं देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्नेस, बेस, एक्किस, बाइस, तेईस, चौविस, और ये पच्चिस तो दोनों तरफ से सीधा सीधा बुनाइस से ये 25 उल्टे फं यानि हमने टोटल पचास लाइन बुना है तो ये हमारा 91 लाइन है और अब इसमें हम अपना सेकेंडरी कलर अटैच करेंगे तो हमने सेकेंडरी कलर अटैच कर लिया अब हम सभी फंदे सेकेंडरी कलर के उन से सभी फंदे सीधी बना लेंगे और उनको ऐसे बीच-बीच में लपिटते रहेंगे तो हमने सभी फंदे सकंडरी करर के उनसे सीधे बुन लिया और रांग साइट से अब हम सभी फंदे उल्टे बनाएंगे सेकंडरी करर से बुनते समय हम रांग साइट से सभी फंदे उल्टे और फिर सेकंडरी कलर के उनसे ही सभी फंदे सीधे तो सभी फंदे सीधे बुनते हुए और रांग साइट से सभी फंदे उल्टे बुनते हुए हम सेकंडरी कलर के उनसे आठ लाइन कंप्लीट करेंगे तो आठ लाइन बुनके मैं आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रेंड्स सेकंडरी कलर के उनसे आठ लाइन बुना जा चुका है अब हम चार लाइन प्राइमरी कलर के उनसे बुनेंगे यानि आगे से सभी फंदे सीधे और पीछे से भी सभी फंदे सीधे ही बुनेंगे जिससे उल्टे फंदों की दो धारियां सामने से भी आ जाएंगी और पीछे से भी आ जाएंगी तो मैं इतना बुन के आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंड्स प्राइमरी कलर के उनसे चार लाइन बुना गया है चार लाइन सीधा सीधा उन्ने से दो उल्टे फंदों की धारिया आ गया है अब फिर हम सेकेंडरी कलर के उनसे आठ लाइन बुनेंगे यानि आगे से सभी फंदे सीधे और पीछे से सभी फंदे उल्टे तो आठ लाइन कंप्लेट करके मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंट सेकेंडरी कलर से आठ लाइन कंप्लीट हो गया है अब हमें फिर प्राइमरी कलर से चार लाइन बनाना होगा आगे से भी सीधा और पीछे से भी सीधा जिसे दो उल्टे फंदों की ऐसे धारिया आ जाए देखिए फ्रेंट्स हमने सेकिंडरी कलर से चार सीधी लाइने बुन लिया जिससे उल्टे फंदो की दो धारिया आ गई अब फिर हमें प्राइमरी कलर के उनसे आठ लाइन बनाना होगा तो आठ लाइन बना के मैं आपको दिखाती हूँ तो देखिए फ्रेंट्स ये आठ लाइन सेकंडरी कलर से आठ लाइन कम्प्रीट हो गया है तो अब धागा काट लेंगे और इसे हम आपस मेह से गाट लगा देंगे क्योंकि अब सेकंडरी कलर के उनका कोई काम नहीं है तो उसे काट लेंगे गाट लगा लेंगे और अब primary color के उन से 50 सीधी लाइने बनाएंगे यानि आगे से भी सभी फंदे सीधे और पीछे से भी सभी फंदे सीधे जिससे उल्टे फंदो की 25 धारियां सामने से भी आ जाए और पीछे से भी आ जाए जैसे कि यह हमारा है ऐसे ही 25 उल्टे धारियां सामने से भी और पीछ से भी आ जाए तो पचास लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंट्स ये पच्चिस धारियां उल्टे फंदों की पच्चिस धारियां कम्प्लीट हो गई हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 और ये एक पच्चिस तो पच्चिस धारियां कम्प्लीट हो जाने के बाद हम इन फंदों को घटाएंगे तो इसके लिए या तो हम हमें प्रतेक फंदे को ऐसे सीधा बुणना होगा और पीछे वाले फंदे को उठाकर आगे बाले पे ऐसे चढ़ाना होगा नेक्स्ट फंदे को हम सीधा बुनेंगे, पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चढ़ा देंगे, या फिर इस फंदे को भी 22 लाइं में ले लेंगे, और दो-दो फंदो को एक साथ लेते जाएंगे, और सीधा बुनेंगे, फिर वापस इसे 22 लाइं में चढ़ाया, दो फं फंदे घटने शुरू हो गया है फंदो को हम नार्मली घटाएंगे ना बहुत जादा टाइट करेंगे और नहीं बहुत जादा धीला दो-दो फंदो को लेते जाएंगे और दो का एक करते चले जाएंगे अब लास्ट फंदे को हम यहीं छोड़ेंगे अब यहां देखिए यह सीधे फंदो की एक धारी आई है तो हम ऐसे प्रतेक यह जो एज है इसमें प्रतेक सीधे फंदे में एक ऐसे फंदा बना लेंगे एक दो तीन ऐसे जितने भी यह फंदे दिखाए दे रहे हैं हम प्रतेक में एक ऐक फंदा उठाते चले जाएंगे तो यह उल्टे फंदो की पच्चिस धारिया थी और हमने पच्चिस फंदे उठा लिये और अब देखिए जितने भी एज यह दिखाए दे रहे हैं प्रतेक में हमें फंदे उठाने है तो सीधे फंदे की जो धारी दिखाए दे रहे हैं प्रतेक में हम ऐसे सदाई डालेंगे और एक फंदा बनाते चले जाएंगे तो यह टोटल 66 में उठाए हैं अब पहला फंदा ऐसे स्लिप कर लेंगे और शेस फंदे सीधे बुन लेंगे और लास्ट फंदा हम उल्टा बुनेंगे अब हमें दोनों तरब से सीधा सीधा ही बुनना है क्योंकि अब हम बॉर्डर बना रहे हैं तो पूरी लाइन में कम्प्लीट करके आपको दिखाते हूं और लास्ट फंदा हम उल्टा बुनेंगे अब हम फिर सामने की तरफ आ गया है तो पच्चिस फंदे हम सीधा बुनेंगे तो पच्चिस फंदे सीधे बुने जा चुके हैं अब हम दो दो फंदो को एक साथ लेंगे और दो का एक कर लेंगे दो फंदे को एक साथ लिया दो का एक किया निक्स्ट दो फंदे को एक साथ लिया दो का एक किया तीन हो गया चार पांच छे साथ तो सोला फंदो के बीच के सोला फंदो को हमने दो दो फंदो को एक साथ लिया और आठ बना लिया तो पच्चिस फंदे इधर बुनने के बाद सोला फंदो को हमने दो का एक किया और सोला से आठ बना लिया और लास्ट में पच्चिस फंदे बचे हैं तो इन्हें हम सीधा बना लेंगे और रॉंग सैट से पहले फंदे को ऐसे पॉल वाई स्लिप करेंगे दूसरी और उन करेंगे और से सभी फंदो को सीधा बन लेंगे इस लाइन में हमें किसी फंदे को कमने करना है जितने फंदे हैं सभी फंदो को हमें सीधा बनते हुए लाइन को कम्प्लीट कर लेना है और लास्ट फंदे को हम उल्टा बन लेंगे तो लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ अब यह बॉर्डर का पांच वा लाइन है तो पच्चिस फंदे हम सीधा बन लेंगे तो पच्चिस फंदे हमने सीधा बन ले अब बीच में आठ फंदो को हम चार करेंगे यानि दो दो फंदो को एक साथ लेते जाएंगे और दो का एक कर लेंगे एक दो तीन और चार और शेस फंदो को लाइस्ट में पच्चिस फंदे बचे हैं उन्हें हम सीधा बन लेंगे च्छती लाइन और बार्डर का च्छत्वा लाइन और रॉंग साइप पहला फंदा स्लिप कर लेंगे उन्ह दूसरी और करेंगे शेस सभी फंदे सीधे और लास्ट फंदा उल्टा तो हमारा ये बार्डर अब कम्प्लीट हो गया अब हमें इन्हें घटा देना है तो अभी तक हमने पूरी बुनाई दस नंबर के फंदा लेकिन लास्ट लाइन हम नौट ये टाइट हो जाएगा और हमें पहनने में कच्छनाई हो गई लास्ट लाइन हम एक नंबर मोटे सलाई से ही उतारेंगे इस लाइन में सब्वे फंदे हमें क्लोज करने है देखिए लास्ट लाइन हम एक नंबर मोटे सलाई से उतार रहा है तो सब्वे फंदे एक एक करके हमें उतार देने है अब हम फंदे को थोड़ा लंबा कीचेंगे क्योंकि अब हमें इसकी सिलाई करनी है और फंदे के अंदर से ऐसे धागे को निकाल लेंगे और इसे टाइट कर लेंगे उल्टे की तरफ से ऐसे मोड़ेंगे और फिर यहां से हमको यहां तक सिलाई करनी है सुई में धागा डारेंगे और नार्मली जैसा हम सिलते हैं वैसे ही हम सिलना शुरू कर देंगे झाल दीकी फ्रांट्स जूति बनके त्यार है आशा है आपको अच्छा लगा हो तो गृप्रिप्याई से लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों में अपने श्टेदारों में शेयर करें बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नाटिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद